माउजने के थाना गोशी कोटवाली छेतर में गेंग रेप के मामले में तीन आरोपियों को गिरफतार कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि तीनों आरोपि एक ही काउं के रहने वाले हैं। आरोपियों ने गनने के खेत में यूती के साथ गेंग रेप की घटना को अंजाम दिया था उसके अलाम हमें फाईयार दर्ज नहीं हुआ उसे बाद हमारे बच्चों को दो दिन पर गुना को बैठा दिया उक्तवाल साथ चार दिन बैठा है तो कंज बगी छोड़े है चार दिन छोड़े तो आज रात में फाईयार दर्ज किये है कब की घटना ही है यह 8 तारी की घट मांक रहने वाले हैं अरोपी हमारे गाओं के हैं तीनों आरोपी गाओं के हैं कई से जंकारी हुआ आप लोग को यह घर पर बताई है कि हमारे साथ ऐसा ऐसे हो गया है वो मारते फिटे लेके आए घर तक है और छोड़ चिप्क्यों मां भग दे तरीर दिये थे आप लोग अधरीर दिये थे तरीर के मुताबित हमारा को इजे फाई यार दज नहीं हुआ उसके मुताबित करास केस लिखा कर दोनों ने जो तीन दिन चार दिन बच्चों को बंद किया दोनों को सब्सक्राइब के साथ गेंग्रेक मंदों संद्या क्या है पुरा मंदों क्या कारवाई है वह सी थाना चेद में नौतारिक की रात की घटना को दरसाते हुए वह एक अभ्योग पंजीकृत की आया गया है यह पिंधान के फेट में जबरत मिले जादर के बलात क्यारकर नही सब्सक्राइब कारवाई की घटना में सामेल अभूतों को घरतार करके जेल पर जागया है अन्य मिटकल को रिख्षान और अन्य कारवाई की एक जदी से अरोपर को सब्सक्राइब मिश्यत रूप से बलतकार हुआ है लड़की के साथ और यह तीनों लोगे बलतकार किये हैं इसमें दिनांक 8 की घटना है आठ तारिक को हम लोगोंने पराशना पत्र दिलवाया लेकिन अब तक जिले की पूलिस जिले के अस्थाने राद भर विरादरी के नेताओं से दबा कि इसको 11 को दिये तहरी उस पर जाकर कि उन्होंने लिखा तो कल 12 बजी राद को फायार हुआ इसमें पूर्ण रूम से अस्थानी नेता भार्ती जन्ता पार्टी के जो है राजभर विरादरी के लगे हुए है लोग जो की इस परकार का जो है यह फायार नहीं हुआ नहीं कौन दबाव बना रहे हैं आके जो है पुरु वह हैं सांसद है वरतमान जो है विधायक है अस्थाने जो है पदा धिकारी जिले के हैं तो यह फायर ना हो फायर तो हुआ आज बारवजी रात को हुआ है